नमस्कार, जय भवानी दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से आपके अपने YouTube channel Ambition Classes 2019 में। तो दोस्तों, जैसा कि हम अलग अलग क्लास के टॉपिक लेके आ रहे हैं, तो आज भी हम एक नया टॉपिक लेके आए हैं क्लास ट्वेल्थ से, और ये टॉपिक्स रहने वाला है बायोमोलिक्यूल्स से। तो बायोमोलिक्यूल्स में दोस्तों आज डिस्कस करेंगे हम किस पर, alpha helix, alpha helix and beta pleated, beta pleated structure, sheath structure, sheet structure. आज हम इसके स्ट्रक्चर ड्रॉ करने वाले हैं। Is it clear? तो दोस्तों बने रहिएगा हमारे साथ में, क्योंकि दोनों के स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे, कैसे ड्रॉ होते हैं, क्या क्या होते हैं इसमें, कैसे नहीं होते। ओके दोस्तों, तो बिना देर किए हम स्टार्ट करते हैं, बिना डिले किए। तो दोस्तों बने रहिएगा हमारे साथ। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं alpha Helix की। Alpha Helix एक्चुअली में क्या है? Alpha Helix एक सेकेंडरी स्ट्रक्चर होता है पॉलीपेप्टाइड, किसका, प्रोटीन्स का, जो किससे बनता है, जब हम पॉलीपेप्टाइड चेंज को क्या करते हैं, राइट हैंडेड में ट्विस्ट कर देते हैं। राइट हैंडेड में क्या करेंगे, ट्विस्ट करेंगे, ओके ना। तो इससे हमारा एक स्ट्रक्चर बन जाता है, यही क्या कहलाता है, क्या कहलाता है, यही हमारा कहलाता है alpha helix. Means <clears throat> helix, alpha helix is the secondary structure, is the secondary structure of protein, is the secondary structure of protein which is formed, which is formed by the twisting, which is formed by the twisting of polypeptide chain, polypeptide chain, chain to the right-handed screw, to the right-handed screw, to the right-handed screw like structure, screw like structure. तो क्या होता है कि दोस्तों Alpha Helix की बात आती है तो Alpha Helix एक सेकेंडरी स्ट्रक्चर है किसका, प्रोटीन का, जो कैसे बनता है, जो बनता है हमारा पॉलीपेप्टाइड चेन को ट्विस्ट करने से, पॉलीपेप्टाइड चेन को थोड़ा सा घुमा देने से, टर्न कर देने से। और कैसे टर्न करना है, राइट हैंडेड। कैसे राइट हैंड में अगर उसको टर्न करते हैं स्क्रू लाइक स्ट्रक्चर की, ऐसे जैसे हम स्क्रू को क्या करते हैं, राइट टाइट करते हैं, किसी अगर स्क्रू लगाना है तो इस टाइप से घुमाएंगे, इस टाइप से हम राइट हैंडेड अगर क्या कर देते हैं उसको ट्विस्ट कर दें पॉलीपेप्टाइड चेन को, तो हमें एक हेलाइकल स्ट्रक्चर आ जाता है, ओके, स्पायरल स्ट्रक्चर आया, तो वही क्या कहलाता है, Alpha Helix structure कहलाता है। In, in alpha helix hydrogen bonds, hydrogen bonds are present, are present between, between NH group of NH group of amino acid, amino acid in one turn, in turn with the CO group, with the CO group of, with the CO group of amino acid, amino acid with the, with the CO group of amino acid of adjacent, adjacent what? Adjacent क्या? Adjacent turn. Okay, and this, this is responsible, and this is responsible for the stableness, for the stableness of alpha helix. तो दोस्तों सिंपल सी बात कर लेते हैं, देखो बहुत अच्छी बात है। क्या सबसे पहली बात क्या कही गई है कि alpha Helix क्या होता है, सेकेंडरी स्ट्रक्चर होता है प्रोटीन का, जो किससे बनता है, पॉलीपेप्टाइड चेन को राइट हैंड स्क्रू में, राइट हैंड स्क्रू में ट्विस्ट करके बन जाता है। Alpha Helix में हाइड्रोजन बॉन्ड प्रेजेंट ही होते हैं, तो एनएच ग्रुप क्या, पहले turn NH group of amino acid one turn, one turn के एनएच के ग्रुप उसके साइड वाले सीओ ग्रुप के साथ क्या होते हैं, ज्वाइंट होते हैं। दोनों ये ज्वाइंट होंगे, एनएच और सीओ जो दोनों ज्वाइन होंगे, तो एनएच तो पहला वाला और सीओ उसके दूसरा वाला, उसके साइड वाला, ठीक करीब वाला, उन दोनों आपस में जब जुड़े होंगे तो वो किससे जुड़े होते हैं, हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़े होते हैं। और यही स्ट्रक्चर, यही ऐसे जुड़ना, पहला एडजेसेंट के साथ जुड़ना, उस एडजेसेंट का अगले वाले एडजेसेंट के साथ जुड़ना, यही क्या बनाता है, हेलिक्स को स्टेबलनेस देता है, ये स्टेबिलिटी देता है। It is responsible for the stability, stability, stability of alpha helix. और यही चीज़ किसके लिए स्टेबल होता है, Alpha Helix के लिए, इसकी स्टेबिलिटी के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। दोस्तों चाहो तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, क्योंकि अब हम इसका क्या करेंगे, स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे। ओके, तो दोस्तों बात करते हैं इसके स्ट्रक्चर कैसे बनेगा। देखो इसका थोड़ा छोटा सा स्ट्रक्चर है, इतना बड़ा स्ट्रक्चर नहीं है, बट थोड़ा सा माइंड लगाना होगा उस स्ट्रक्चर में। ओके, क्योंकि सबका स्ट्रक्चर सिंपल करते हैं कि अगर स्ट्रक्चर ड्रॉ करा जाए तो क्या होता है, सिंपल Alpha Helix का इस टाइप से होता है, इस टाइप से स्ट्रक्चर होता है थोड़ा सा, तो ये घूम जाता है ऐसे और फिर ये घूम जाता है, इस टाइप से घूमता ही रहता है। बट अगर एक्चुअली में स्ट्रक्चर देखा जाए, इसको सी एच बॉन्ड से देखा जाए तो कैसे होता है। अब हम देखो बात करेंगे यहाँ पर इसके स्ट्रक्चर की, एक्चुअल स्ट्रक्चर की।
ओके दोस्तों देखते रहना, बहुत ही सिंपल स्ट्रक्चर होगा, ज़्यादा टफ नहीं है। इसको छोटी बेस बता दूंगा मैं सिंपल आसानी से इसको कि कैसे हम इसको समझ सकते हैं और कैसे नहीं समझ सकते, ठीक है। इजी मेथड हम इसको बता देंगे कि कैसे हम इसको क्या कर सकते हैं, ड्रॉ कर सकते हैं सिंपली तरीके से। पहले तो हमें क्या बना लेना है, इस टाइप से हम इसको बना लेना है। ओके सॉरी, ये दिस वन, ये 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 ये, नेक्स्ट थोड़ा सा दोस्तों ऐसे लेके चलना है, ओके ना। हम्म, ये ऐसे बिल्कुल सेम इस इसके पहले लेके चलना है, ये ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, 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 ओके ऐसे बना लेना है। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें यहाँ से क्या लिखना है, ये लिखना है N H C N H R O, N H यहाँ पर होगा और आर हमारा यहाँ पर होगा और ओ हमारा यहाँ पर होगा इस जगह, डबल बॉन्ड ओ। पहले हम क्या एन एच, यहाँ भी क्या लिख लेते हैं एन एच, यहाँ पर हमारा आर आ जाएगा और यहाँ पर डबल बॉन्ड ओ आ जाएगा। ओके, यहाँ पर फिर से एन एच आएगा, इधर आर आएगा दोस्तों, इधर डबल बॉन्ड फिर से ओ आ जाएगा, इधर फिर से एन एच आएगा, <clears throat> इधर हमारा आर आएगा दोस्तों, तो इधर आर इस टाइप से बनेगा आर एंड then इधर आ जाएगा डबल बॉन्ड ओ, इधर फिर से एन एच आएगा, इधर फिर से क्या आने वाला है आर आएगा, और इधर फिर से हमारा क्या आ जाएगा डबल बॉन्ड ओ आ जाएगा। तो हम यहीं तक करते हैं। तो अब जस्ट अपोजिट में क्या लेना है, ओ आर एन एच, यहाँ से हमें कहाँ से स्टार्ट करना है, <clears throat> ओके तो हमें स्टार्ट करना है ओ से, थोड़ा सा ऊपर से बनाएंगे इसको, थोड़ा सा ये इस टाइप से करके। ओके तो यहाँ पर क्या लेना है, ओ लेना है, यहाँ ओ, यहाँ पर आ जाएगा आर, यहाँ पर आ जाएगा हमारा एन एच, यहाँ आ जाएगा O, O double bond, same उसी तरीके से लेना था, इधर डबल, इधर डबल बॉन्ड ओ, इधर आर आ जाएगा दोस्तों, इधर आ जाएगा ओ, ओ आर एन एच आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है, इधर फिर आर आ जाएगा हमारा, एन ओ आएगा, सॉरी यहाँ पर ओ आएगा, और यहाँ पर क्या आएगा फिर नेक्स्ट, यहाँ पर आके क्या आएगा हमारा आर आएगा, ओ आर एन एच, इस टाइप से हमारा बनता चला जाएगा। ओके तो दोस्तों हमारी सिंपल सी अगर बात आएगी तो हमारा कैसे करेंगे, ठीक है, इसको थोड़ा सा इधर वाले थोड़ा डिस्टर्ब हो रहा है, इसको हम फिर से कर लेते हैं दोस्तों। ओके थोड़ा सा डिस्टर्ब में है, तो सिंपल करके हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस टाइप से बना लेंगे। यहाँ पर आ गया क्या एन एच, एन एच आ गया। दूसरा यहाँ पर क्या आ जाएगा, इधर साइड में अगर कहेंगे तो ओ आ जाएगा। ओके ये ओ आने वाला है। अगर इधर कहेंगे तो फिर से क्या आने वाला है, इधर फिर एन एच आने वाला है, ओके, यहाँ पर क्या आएगा, आर आएगा, यहाँ पर भी आर आएगा, यहाँ पर फिर क्या आएगा, इस साइड हमारा क्या आएगा, ओ आ जाएगा, यहाँ पर फिर आर आएगा। तो इस टाइप से अगर जोड़ते हैं, यहाँ ओ लिख देते हैं, इस साइड में डबल बॉन्ड ओ, ये आर, ये एन एच, फिर ये, फिर यहाँ ओ, फिर ये आ जाएगा आर, आर आ जाएगा, फिर ये दोस्तों आ जाएगा एन एच, फिर इधर आ जाएगा ओ, फिर इधर दोस्तों इधर फिर आर आ गया, फिर इधर एन एच आ गया, एन एच, फिर यहाँ से हो जाएगा आर दोस्तों, एन एच के बाद यहाँ पर क्या आएगा, ओ आ गया, देखो ये ओ, फिर उसके बाद क्या आएगा, इधर आके आर आ जाएगा, ओ आर, फिर इधर आके एन एच आ जाएगा। तो उसी टाइप से ऐसे हमारा स्ट्रक्चर बन जाएगा। तो दोस्तों ये स्ट्रक्चर हमारा किसका आएगा, ये स्ट्रक्चर हमारा होता है alpha Helix structure. यहाँ पर ओ और एच के बीच में क्या बनने वाली है, बॉन्डिंग बनने वाली है। ओके, ओ एच और O, H O, O H, O H, sorry N H, ये एन एच है, this one N H. तो यहाँ पर ओ एच के बीच में ये क्या होंगी, ये बॉन्डिंग बनती रहेगी। Is it clear? हाँ, एन एच, ये एन एच है यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर बॉन्डिंग नहीं होगी, एन एच है ये। ओके, ओ और एच के बीच में, ओ और एच के बीच में हमेशा क्या होने वाली है, ये बॉन्डिंग हो जाएगी, यहाँ पर भी नहीं होगी। तो ऐसे ऐसे क्या होती है कि ये बॉन्डिंग बनती जाएगी और ये स्ट्रक्चर क्या होगा, alpha Helix structure होगा। ओके दोस्तों बात करते हैं अब इसके Beta प्लीटेड की। चाहो तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। ओके, नाउ बात आती है Beta प्लीटेड की। Beta pleated sheath structure, beta pleated sheath structure. How can you define? First of all, what beta is, beta pleated sheath structure is also the second structure of protein. Is it clear? ये भी क्या होता है? It is also, it is also the secondary structure of protein. Secondary structure of protein. Okay, protein. Clear? और it consists, it consists of various, of various, is it consists of various beta, it consists of various pleated beta, beta pleated strands. इसमें क्या होते हैं, काफी सारे Beta प्लीटेड स्ट्रैंड्स होते हैं। Is it clear? Which are linked by, which are linked by the hydrogen bond, the hydrogen bond, जो किससे लिंक्ड होते हैं दोस्तों, हाइड्रोजन बॉन्ड से लिंक्ड होते हैं, जो आपस में जुड़े होते हैं। कैसे? हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़े होंगे। Is it clear? Simply क्या होता है, ये सेकेंडरी स्ट्रक्चर है प्रोटीन का। इसमें Beta प्लीटेड स्ट्रैंड्स होते हैं जो कि एक दूसरे के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़े होते हैं, adjacent with the adjacent, with the adjacent strands. ये एक दूसरे स्ट्रैंड्स के साथ, एक एडजेसेंट स्ट्रैंड्स के साथ आपस में जुड़े होंगे और ये जुड़े होंगे किसके जरिए से, किसके जरिए, ये हाइड्रोजन बॉन्ड के जरिए जुड़े होते हैं। और we can say three to three to ten, three to ten strands, strands, strands make a, make a one what polypeptide, polypeptide chain. और ये तीन से लेके दस स्ट्रैंड आपस में मिलके एक पॉलीपेप्टाइड चेन बना लेते हैं, तो पॉलीपेप्टाइड स्ट्रक्चर बना लेते हैं। यहाँ पर स्ट्रक्चर लिखो, स्ट्रक्चर, पॉलीपेप्टाइड स्ट्रक्चर बना लेते हैं और पॉलीपेप्टाइड पेप्टाइड बॉन्ड बना लेते हैं। पॉलीपेप्टाइड स्ट्रक्चर लिखो, this one is the structure is good, okay, structure बना लेते हैं। क्लियर। फर्स्ट ऑफ ऑल आता है कि ये भी सेकेंडरी स्ट्रक्चर होता है प्रोटीन का। इसमें क्या होता है, काफ़ी सारे बीटा प्लीटेड स्ट्रैंड्स होते हैं जो एक दूसरे से हाइड्रोजन बॉन्ड के जरिए जुड़े होते हैं और पहला अपने एडजेसेंट स्ट्रैंड के साथ जुड़ा होता है हाइड्रोजन बॉन्ड से। तीन से दस स्ट्रैंड्स मिलके क्या बनाते हैं, पॉलीपेप्टाइड स्ट्रक्चर बना लेते हैं। Is it clear? हाँ, चाहो तो दोस्तों आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, उसके बाद हम इसका भी स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे। ओके, तो दोस्तों बात करते हैं अब इसके स्ट्रक्चर की। ओके, तो सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे इसके स्ट्रक्चर की। तो ऐसे होगा, ये भी ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, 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 फिर ऐसे और फिर ऐसे, ये फिर ऐसे, ऐसे। इसके दोस्तों बिल्कुल लेवल में आना चाहिए, क्योंकि लेवल में नहीं आएगा तो गड़बड़ होगा फिर ये। नेक्स्ट, नेक्स्ट, ये फिर ऐसे, फिर ऐसे, ये फिर ऐसे हो जाएगा, फिर ऐसे हो जाएगा, ये फिर ऐसे, फिर ऐसे। तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। ये N H, N H, this one R and O, again N H, ये आर एंड ओ, ये एन एच, ये R and this one O, this one again N H and this one R and this one O, double bond O, same N H, this one R, N H, this one R and this one O, okay, and this one what, N H, again N H, this one R and this one what, O, this one is the O, N H, R and O, sorry double bond O, this one N H, this one R and this one double bond O. तो दोस्तों इसमें जो बॉन्डिंग होगी वो कैसे होगी, इसमें इस टाइप से बॉन्डिंग होती है। अगर हम बॉन्डिंग बताएं तो इसमें कैसे बॉन्डिंग होगी, इस टाइप से बॉन्डिंग होती है। इनमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग इस टाइप से होगी, सेम इस वाले फिर ऐसे होगी, इसमें ऐसे होगी, और फिर इसमें क्या आता है, अगर एक और इस आ जाए इसके अंदर ये एन एच आ जाए यहाँ पर, तो यहाँ पर इसकी बॉन्डिंग कैसे हो जाएगी, इसकी बॉन्डिंग यहाँ पर ऐसे हो जाएगी। तो इस टाइप से इनकी बॉन्डिंग बन जाती है, ऐसे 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 ऐसे। तो ये दोस्तों हमारा क्या होता है, beta pleated structure होता है। This one is the what, beta pleated structure, beta pleated sheath structure, sheath structure. Okay, चाहो तो दोस्तों आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ओके दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही था, एक छोटा सा टॉपिक था आज, ये लेके आए थे, ज़्यादा टॉपिक नहीं लेके आए थे। तो दोस्तों I hope कि समझ में आया होगा। दोस्तों अगर समझ में आया तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों एक अगली वीडियो में एक नए अलग टॉपिक के साथ, एक एनर्जी, नई एनर्जी के साथ। तो दोस्तों चाहो तो आप हम इस चैप-, इनके चैप्टर का आप पीडीएफ भी ले सकते हैं, इसका कंप्यूटराइज नोट्स का पीडीएफ भी ले सकते हैं। और इसके लिए आपको क्या करना होगा कि हमारे telegram channel में जाके आपको वहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं और उसके बाद हम पीडीएफ वहाँ से मिल जाएगी आपको, वहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। ओके दोस्तों, मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए एनर्जी के साथ। ओके दोस्तों, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।